हाई फ्रेंट्स वरी बूर्णिंग नमस्ते जहें घमागणी जैपोर मैं देवेंदर सिंग राठोर और आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी का दिल की गहराईयों से स्वागत करता हूँ बिना देरी के चलते हैं वीडियो की तरफ इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथ ही पैल आइकोन को जुरूर प्रेस कीजिए क्योंकि बिना पैल आइकोन प्रेस किये आपको नए नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे औ अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है पहली बार आये हो तो जुरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपको नहीं नहीं प्रोपर्टीज और हर एक बजट के इसाथ से आपके बजट के अकोडिंग मिलेगी तो चलते हैं यह आप देख रहे है सामने किसोर पूरा रोड है असी फिट रोड है जो की कालवा रोड और सीशी रोड का लिंक रोड यह किसोर पूरा रोड असी फिट रोड है और इसी में यह रादा वियार थर्ड यह जो मोटर साइकल आ रही है इसी तरह भी यह पूरी कॉलोनी रादा वियार थर्ड है और इसके अंदर यह आप सामने जो दुकान बनीवी थी वहां से यह जो बाउन्डरी है इसके बीच में 200 फुट सेक्टर रोड है जो इसमें निकली भी है यह आप देख सकते हैं जो रोड बनीवे और इसी रोड के पास में यह जो दो फिलर जैसे बनेवे हैं यह 200 फुट रोड क और इस पर यह सामने आप देख सकते हैं डुपलेक्स इस्ट फैसिंग है यह चार डुपलेक्स बनेवे हैं और यह सामने देख सकते हैं आप पूरी कोलोनी पूरी कोलोनी के अंदर मकान अभी फ्रेस नए बनेवे हैं लगबग पूरी कोलोनी भर चुकी है और कालबा रोड जाइपूर जो मेन कालबार वोड़ है उसे हार्डली 400 मिटर है ये रेल्वे स्टेशन जाइपूर जंक्सन से इसका डिस्टेंस तक्रिवन 12 किलो मिटर है और 200 फिट बाइपास अजमेर देली एक्स्प्रेस हाइवे से ये एप्रोक्समेटली 6 किलो मिटर है ये आप देख रहे हैं दो मंजिला स्वतंत्र मकान रादा वियार थर्ड किसोरपुरा हातो जेपूर में सेमी डुप्लेक्स है 3BHK है 90 वर्गज में है 18,50 साइज है इसकी ये आप देख सकते हैं 3BHK डुप्लेक्स प्राइम लोकेशन पे है 2,67,000 की सबसीड़ी के साथ है अभी मैं आपको अंदर से इसका विजिट कराता हूँ ये सामने आप देख रहे हैं पारकिंग एरिया इसमें पानी का टेंक है यहाँ पर और ये आप देख सकते हैं फ्रंट बेडरूम के साइड में ये बलकनी और उपर वोडन कलर की अबा है बलकनी में और ये आप देख सकते हैं ये बाहर से इसका जीना है स्टील की रेलिंग और ग्रिनेरेट का जीना और अभी जैसे हमने एंटर किया ये डाइनिंग रूम आ गया है चोकुर बिल्कुल स्क्वेर में है बहुत ही अच्छी साइज है इसकी किमत मातरे गुन 30,29,000,000 रुपे है लोनेबल है ये प्रोपर्टी और ये आप देख सकते हैं एक वॉल पे रॉयल प्ले में डिजाइन है और एक वॉल पेंटिंग है पॉल शिलिंग वगरा सब कीवी है और ये आप देख सकते हैं वास बैसिन हॉल में और इसी के साथ ये कॉमन टॉयलेट इंडियन टॉयलेट है ये वेंटिलेशन का पूरा ध्यान रखा गया है मकान में इस्ट फेसिंग है वास्तू के अकोल्डिंग बनावा है ये आप देख सकते हैं किचन मोडूलर किचन है पूरा फरनीचर बगेरा सब लगायावा है ये वास बैसिन है मिक्शर लगावा है गीजर बगेरा के पॉइंट दिये वे हैं और ये आप देख सकते हैं बीच के अंदर चिमनी का स्पेस छोड़ावा है और उपर अग्जेस्ट फैन के लिए जगह दीवी है ब्लैक टॉप ग्रे नाइट है और ये आप देख सकते हैं मास्टर बेडरूम इसमें एक वोल रॉयल प्ले में डिजाइन है पॉल्चलिंग दीवी है एसी फिटिंग है अटेस्ट टू गैलरी है और ये विंडो में कुलर के लिए दीवी है अटेस्ट बातरूम है वेस्टन टॉयलेट है ये वन पीस सीट लगी है मिक्सर लगावा है शावर लगावा है और अभी ये देख सकते हैं याँ वाडरोब एक स्टोल टाइप है ये आप देख सकते हैं काफी बड़ी है और ये आप देख सकते हैं गैलरी यहाँ पर इसकूल देखें तो कल्यान वर्ड इसकूल जो की हारली पांसो मिटर पे है इंगलिस मीडियम स्कूल है बड़ी है स्कूल है और हातोज जो बस स्टेंड है वो भी तकरिबन पांसो मिटर पे है यह फ्रेंट साइड बेडरूम है फॉल्स लिंग वगरा सब लगी भी है यह फ्रेंट साइड बेडरूम है और सामने की तरब यह स्पेस दिया है बलकनी का और यह फ्रेंट साइड से आप देख सकते हैं सामने का व्यू यह सामने की तरब जो 80 फिट रोड के उपर गाड़ी चलती भी दिखाई दे रही है यह 80 फिट रोड है जो कि कालवर्ड रोड से कनेक्ट है इस और पुरा रोड है और बीच में सेक्टर रोड है 200 फिट का इसी के बीच में और अब ही हम चल रहे हैं मैं आपको टेरिस पे लेकर चलता हूँ यह आप देख सकते हैं ग्रेनाइट का जीना है स्टील की रेलिंग है यह टी फ्रेम लगावा है वेंटिलेशन के लिए और अभी हम चट पर आचुके हैं सेमी डुपलेक्स है यह उपर एक बैडरूम और बात्रूम है और सामने की तरब आप देख सकते हो बेक साइड में भी पूरे मकान वगरा सब बने वे हैं यह चार डुपलेक्स हैं जिनमें से तीन सेल हो चुके हैं यह एक बचावा है यह आप देख सकते हैं उपर जाने के लिए यह सीटी लगाई भी है यह तीनों सेल हो चुके हैं यह एक बचावा है और यहाँ यह आप देख सकते हो कॉमन बात्रूम और यह फ्रंट साइड बेडरूम अटेस्टू बैलकनी है यह पॉल्च लिंग लोईल प्ले में डिजाइन बिजली बगरा सब है यहाँ पर पानी के लिए आपको टेंकर की जरुद पड़ेगी अभी यहाँ पर बोरिंग नहीं है टेंकर मंगवाने पड़ेंगे आपको पानी के यह आप देख सकते हैं बैलकनी में वोडन कलर है और यह पतर की जाली डिजाइन में और यह आप सामने फ्रेंट साइड से देख सकते हो आप यह स्टार सिटी की विल्डिंग है ऐसी और भी अप्टेशन के लिए जुड़े रहे हमसे हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सकाइब कीजिए और साथ यह बेल आइकोन को जुरूर प्रेस कीजिए और अगर प्रोपर्टी पसंद है तो दिये वे नंबर पे कॉल कीजिए तो मिलते हैं ऐसे ही किसी दूसरे वीडियो में जय हिंद गुडबाई टेक क्यार